भारत की इतिहासिक जित लगाता दूसरी बार ओस्टलिया को टेस्ट से सिरीज में दी घर में मात शुबमंगील, चेतिश्वर पुजारा और रिशवपंते ने ब्रिजवेंट टेस्ट के आखरी दिन अरदशत के पारी खेल कर भारत को इतिहासिक जित दिला दी और जिक की रहाने की अगुआई में टीम इंडिया ने ओस्टलिया में इतिहास रज़ दिया है भारत ने चोते और आखरी टेस्ट में मेजवान ओस्टलिया को तीन विकेट से मात देकर लगाता दूसरी बार ओस्टलिया में बार्डर गावस पर ट्राफी पर कपज़ा कर लि इसके बाद भातियों गिंद बाजों ने दूसरी पारी में मेजवान पर लगाम कस की रखा और 294 रन पर ओल आउट कर दिया इस तरह से उस्टलिया भारत को जीत के लिए 328 रन का ही लक्षे दे पाई जिसे भारत ने आसानी से हासिल की कर लिए मेडन टेस्ट शतक से चूके गिल सलामी बल्लेबाश उबन गिल अपने मेडन टेस्ट शतक से चूक गए लेकिन उनकी शांदार अधुशत के पारी से भारत ने टीब रेक तीन विकेट पर 183 रन बना कर मेजवान पर दवाब बना लिया था भारत ने दूसरे शेशन में उ 21 वर्षी बल्लेबाश ने सहजिता से कट और ड्राइव लगाए और को शोट पीच गेंदो खुबसुरत पूल शोट भी लगाए उन्होंने अपना दूसरा अधर शतक पूरा करने के बाद मिचल स्टॉक के बाउंसर को बिग वर्ट पॉइंट पर 6 रन के लिए भी स्टम से भार जाती गेंद को ड्राइव करने की कोशिश में स्लीप में स्टीव स्मीथ को केज दे दिया गिल ने 186 गेंदो खेली तथा आच चोके और दो छक्के लगा इसके बाद राने कमिंज की गेंद पर आउट हो गए पुजारा और पंत बने ढाल राने के आउट होन पंत ने जिम्मेंदारी संभाली और मैंग अग्रवाल के साथ मिलकर 36 रन की साध्यदारी की मैंग अग्रवाल एक बार फिर फ्लोप रहे और नो रन बनाकर कमिंज की शिकार बने इसकी बाद वोशिंटन सुंदर ने पंत का दूसरा छोर पर साथ देकर भारत की जीग को कोल्ड होगा इसके बाद शाद उल्ठाकुर भी दो रन बनाकर पविलियन लोड गए 325 रन पर साथवा जटका लगने के बाद नफद सेनी क्रीज़ पर आये मगर उस समय स्ट्राइक पंत के पासी थी और पंत ने विजय चोका जड़कर भारत को इतिहासिक जीद दिला दी फ्रेंड्स आपका शुबमन गेल, चेतिश्वर, पुजारा और रिशप पंत के बारे में क्या कहना हैं कमेंट कर ज़रूर बताए चैनल को सब्सक्राइब करें में इस जगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार